हेलो जी नमस्ते, मैं हूं सलोनी और स्वागत है आपका Saloni ki Rasoi में। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं गाजर की एकदम नई और बहुत ही टेस्टी मिठाई बनाने की रेसिपी, जो बहुत ही आसानी से बन जाती है और बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट भी करें। और आप एक बार इस तरीके से गाजर की मिठाई बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। I hope आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर इस मिठाई को बनाने के लिए ली है आधा किलो गाजर। गाजर को धुलकर कर लिया है साफ़ और अब हम इसके छोटे-छोटे पीसेस काटेंगे। इस तरीके से आप गाजर को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लीजिए। अगर आप ज़्यादा मोटे पीसेस करेंगे तो फिर हमें इसे ग्राइंड करने में परेशानी होगी, इसलिए हम यहाँ पर छोटे-छोटे पीसेस बना करके रेडी करेंगे। अरे देखिए, ये मिठाई बहुत ही टेस्टी लगती है और अगर आप एक बार इस मिठाई को बनाएंगे तो आप बार-बार इसी तरीके से मिठाई को बनाएंगे और ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और बस यहाँ पर मैं सारी गाजरों को इसी तरीके से कट कर लूँगी। और अब मैंने एक ग्राइंडर लिया है और इसमें इन सभी गाजरों को डाल दिया है। अगर एक बार में ये ना हो तो आप दो बार में इन्हें डाल सकती हैं। अब मैंने यहाँ पर लिया है थोड़ा सा पानी और अब हम इन्हें पीसेंगे। और ये देखिए, हमने गाजरों को बहुत ही अच्छे से पीस लिया है। और अब हम एक चलनी लेंगे और इस चलनी में इन गाजरों को अच्छे से छान लेंगे। और ये देखिए, जो इसके जो ढक्कन होता है उसमें अगर थोड़ा सा लगा हुआ हो तो आप पानी डालकर इस तरीके से इसे साफ़ कर सकते हैं। और चम्मच से दबा दबा कर इस तरीके से इसका सारा जूस निकाल लीजिए। अब हम इस जूस को नापेंगे। ये लगभग हमारा 250 ग्राम गाजर का जूस निकल चुका है। ये देखिए, इसी जूस से हम अपनी गाजर की आज मिठाई बनाने वाले हैं। अब मैंने यहाँ पर ली है कढ़ाई और उस कढ़ाई में मैंने इस गाजर के जूस को डाल लिया है। अभी तक मैंने गैस ऑन नहीं की है। और अब मैंने इसमें डाला है 2 चम्मच अरारोट पाउडर। अरारोट पाउडर आपको बहुत ही आसानी से कहीं भी मिल सकता है। और अब हम इसे करेंगे अच्छे से मिक्स। आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि अभी आपको यहाँ पर गैस ऑन नहीं करनी है, आपको ठंडे में ही इसे डालना है। अगर आप गरम-गरम में इसे डालेंगे तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए और उसके बाद हम गैस को ऑन करेंगे।
लगातार इसे चला लीजिए। अरारोट पाउडर तली में बैठ जाता है, इसलिए इसे लगातार चलाते रहें। और ये देखिए अच्छे से हमारा सारा अरारोट पाउडर हो चुका है मिक्स। और अब हम इसमें डालेंगे चीनी। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर लगभग चार बड़े चम्मच पीसी हुई चीनी ली है। मैंने यहाँ पर पिसी हुई चीनी का यूज़ किया है क्योंकि हमारी जो मिठाई है वो झटपट से रेडी होने वाली है और अरारोट पाउडर डालने के बाद ये बहुत ही जल्दी से गाढ़ी होती है, इसलिए अगर आप पिसी हुई चीनी का यूज़ करेंगे तो ये बहुत ही जल्दी इसमें घुल जाएगी। इसलिए आप हमेशा इस मिठाई में पिसी हुई चीनी का ही इस्तेमाल करें और अच्छे से इसे मिक्स कर लें। इसमें कोई भी डली नहीं होनी चाहिए। और बस अब हम अपनी गैस को यहाँ पर करेंगे ऑन। अरे देखिए, अब मैंने इसमें एक पिंच डाला है कलर के लिए, रेड कलर। वैसे तो इसका कलर वैसे भी बहुत अच्छा है, लेकिन अगर फूड कलर इस तरीके से हम डाल देते हैं तो हमारी जो मिठाई है वो बहुत ही अच्छा कलर देगी। और ये देखिए हमारी इस मिठाई में उबाल आने लगा है। इस मिठाई को बनाते समय इस चीज़ का ध्यान रखें कि इसे एक मिनट के लिए भी छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये तली में लग जाएगी और जो हमारी मिठाई है उसका सारा फ्लेवर चला जाएगा। और बस अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। आप इसे कम आंच पर ही चलाएं, तेज़ आंच पर भी हमारी जो मिठाई है वो जल जाएगी। और ये देखिए, ये मिठाई इतनी झटपट बन करके रेडी होती है कि इसे बनाने में बस 10 से 15 मिनट का समय ही लगेगा। और जूस निकालने के बाद जो गाजरों का पल्प बचा था उसके हम पराठे बना सकते हैं। उसके पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और ये देखिए, अब हमारी मिठाई थोड़ी-थोड़ी बनने के लिए तैयार हो चुकी है। बस अब हम इसे थोड़ी देर और चलाएंगे। और ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी बन करके रेडी हो चुकी है। इसे लगातार कम आंच पर चलाते रहें। बस इसी तरीके से हम इसे चलाते जाएंगे। ये मिठाई बिल्कुल जेली के टाइप की होती है। बच्चे इसे बहुत ही शौक से खाते हैं क्योंकि बच्चों को जेली वाली टॉफ़ी बहुत ज़्यादा पसंद होती है और इसमें बिल्कुल उसी टॉफ़ी जैसा टेस्ट होता है। ये उसी के जैसी लगती हैं। और अब हम इसमें डालेंगे देसी घी। घी डालने से हमारी जो मिठाई है उसमें एक बहुत ही अच्छी सी चमक आ जाती है और जो हमारी मिठाई है वो बर्तन को बिल्कुल नहीं चिपकती। इसमें मैंने लगभग दो चम्मच घी ऐड किया है और अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। घी आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। जितना आप ज़्यादा घी ऐड करेंगे हमारी जो मिठाई है वो उतनी ही बढ़िया बनेगी।
और यहाँ पर मैं इसकी खुशबू चेक कर रही थी, इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही थी। और बस अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे थोड़ी देर और। इस पूरी मिठाई को बनाने में मुझे लगभग पंद्रह मिनट लगी हैं। पंद्रह मिनट में ही हमारी ये जो मिठाई है वो बन करके हो चुकी है, बिल्कुल रेडी। और बस ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। और यहीं पर अब मैं कर दूंगी गैस को बंद। अब मैंने यहाँ पर इस तरीके के कप लिए हैं, आप चाहें तो इसे कटोरी में भी बना सकते हैं। और इसमें लगा लिया है थोड़ा सा घी। इस तरीके से आप अपने हाथों से ही घी लगा सकते हैं। मैंने चार कपों में इस तरीके से घी लगा लिया है और ये जो अब मिठाई का घोल है मैं चारों कपों में इस तरीके से कर दूंगी। अब हम इसे रखेंगे लगभग चार से पाँच घंटे के लिए फ्रिज में। अगर सर्दियां हैं तो आप इसे बाहर भी रख सकते हैं, लेकिन अगर गर्मियां हैं तो आप इसे चार से पाँच घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएंगी। और ये देखिए चार से पाँच घंटे के बाद अब हम अपनी अपनी मिठाई को चेक करेंगे।
और ये देखिए इस तरीके से अगर आप उंगली से इसे हटाएंगे तो ये आसानी से इस कप से निकल जाएंगी। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी जो मिठाई है वो सेट हो चुकी है। और बस अब मैं चाकू की मदद से इस तरीके से इसे कप की जो नीचे वाली परत है उससे छुड़ा लूँगी। और ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी मिठाई जो है वो रेडी हो चुकी है। और ये देखिए, देख लग रही है ना बिल्कुल जेली जैसी, इतनी ही स्पंजी। और अब हम सारी जो हमारी मिठाई है इसी तरीके से कप से बाहर निकाल लेंगे। और ये देखिए मैंने चारों कपों से इसी तरीके से इन्हें निकाल लिया है। और अब इन मिठाइयों को कोट करने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है नारियल का बुरादा। ये बुरादा मैंने घर पर बनाया है। और अब एक चाकू लेंगे और चाकू से इस तरीके से इसे बीच से हम कट करेंगे। और ये देखिए कितनी आसानी से हमारे कट हो जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से आराम से आप इसे इस तरीके से कट कीजिए। और ये देखिए अब मैं आपको इसे अलग करके दिखाती हूँ। ये देखिए वाह, कितना बढ़िया हमारी मिठाई जो है वो टू पीसेस में हो चुकी है। अब आप इस तरीके से इसे नारियल के बुरादे में अच्छी तरीके से कोट कर दीजिए। और ये देखिए ये खाने में बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है और नारियल के बुरादे से इसमें एक बढ़िया सा टेस्ट आ जाता है। और अब हम अपनी सारी मिठाइयों को इसी तरीके से नारियल के बुरादे से कोट कर देंगे। और अब आप इसे अपनी पसंद से किसी भी तरीके से सजा सकते हैं।
ये मिठाई काफ़ी दिनों तक भी ख़राब नहीं होती। आप इसे आठ दिन तक भी आराम से रखकर खा सकते हैं फ्रिज से बाहर ही। और ये देखिए, अब मैंने यहाँ पर काजू लिए हैं और काजू से कर दिया है इन्हें गार्निश। और ये देखिए, हमारी मिठाई कितनी बढ़िया हो चुकी है रेडी। एक बार आप इस तरीके से इस मिठाई को ज़रूर ट्राई कीजिए। I hope आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है और आप एक नई तरीके से इस मिठाई को अपना अलग लुक दे सकते हैं। किसी भी तरीके से आप इसे गार्निश कर सकते हैं। घर में बड़ों से लेकर के बच्चों तक को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और ये देखिए, अंदर से इसका टेक्सचर और इसका स्वाद देखिए, बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगती है ये। इसमें कोई भी चिपचिपापन नहीं है बिल्कुल भी, ये आसानी से टूट जाती है। और ये देखिए, जब हम इसे दबाएंगे इस तरीके से तो ये बहुत ही अच्छे बिल्कुल जेली जैसे।